हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो के अंदर अपने पढ़ते हैं मसाले वाली फसलें यानी स्पाइसेस क्रॉप। तो स्पाइसेस यानी कि मसाले वाली जो फसल है वो आपके सिलेबस में है प्लस टू एग्रीकल्चर के अंदर। तो उनके बारे में अपने पढ़ेंगे, एक एक क्रॉप हर वीडियो में आपको मिलेगी और इनमें किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, कौन सी चीज़ आपको पढ़नी है, कौन सी चीज़ ज़रूरी है, वो मैं सारी चीज़ें आपको इसमें बताऊंगा। आप सुन करके उसको रिटर्न में लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपके बुक के अंदर दिया हुआ है ये लेसन, मसाले वाली फसलें, एग्रीकल्चर का लेसन है। तो जैसा कि आपको पता है कि इनमें से छोटे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं और जो मेजर बड़ा क्वेश्चन है वो भी आता है, परंतु उसके अंदर जैसे आपके बहुत सारी क्रॉप्स हैं, चारे वाले भी हैं, धान्य फसलें भी हैं, तिलहनी है, दलहनी है, नकदी फसलें हैं और ये मसाले वाली फसलें हैं। तो उनमें से कोई एक या दो जो अथवा वगैरह के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आपको यानी कि दो तीन क्रॉप ऐसी हैं जो आपको अच्छी प्रकार से पढ़नी है। तो मसाले वाली जो क्रॉप है उनमें अपने स्टार्टिंग में पहली जो क्रॉप है वो है जीरा, ठीक है, यानी इसका नाम होता है इंग्लिश में CUMIN. तो ये चीज़ आपको याद रखनी है, ठीक, जैसे कि यहाँ पर दिया हुआ है ये चीज़, दोनों तीनों चीज़ें आपको अच्छी प्रकार से पता होना चाहिए कि CUMIN क्या होता है। CUMIN कई बार कंपटीशन वगैरह के अंदर सीधा नाम लिखा हुआ जाता है CUMIN, ठीक है, जैसे ये नाम यहाँ पर लिखा हुआ है इस प्रकार से। इसका बॉटनिकल नेम सामने दिया हुआ है, आपको बस याद रखना है क्यूमिनम साइमिनम होता है। और जो फैमिली है वो एपीएससी या फिर अम्बेलीफेरी, दोनों नाम एक ही हैं, एपीएससी या फिर अम्बेलीफेरी, ठीक है। तो ये आपको नाम याद रखना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको कॉमन हैं, याद रखनी ही है, क्योंकि अब की बार आपका जो एग्ज़ाम है वो ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, कुछ हद तक उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, तो उस चीज़ को ध्यान में रखकर आपको इसकी प्रिपरेशन करनी है। तो छोटी छोटी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए और उनके पीछे का जो भी लॉजिक है वो आपको क्लियर होना चाहिए। बाकी जो क्रॉप्स हैं उनकी वीडियो मैंने डाल रखी है, तो वो भी आप देख सकते हो। लगभग सभी क्रॉप्स की वीडियो आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगी, चाहे वो हॉर्टिकल्चर क्रॉप हो, चाहे वो Agronomic_crop हो, कोई भी हो। तो आज की वीडियो अपने शुरू करते हैं जीरा से। तो इसके अंदर आपको जो छोटे छोटे क्वेश्चन हैं वो तो पता होना ही चाहिए, यानी लाइन टू लाइन आपको पढ़ना है इसमें।
अब आगे जैसे इसमें दे रखा है कि जो जीरा है वो काम क्या आता है, तो ये तो नॉर्मल सी चीज़ है, काम क्या आता है तो इसके अंदर वाष्पशील तेल की मात्रा दे रखी है, इसको ध्यान में रख लेना। और एक इसमें एल्डिहाइड पाया जाता है, CUMIN या फिर क्यूमिनोल एल्डिहाइड, यानी इसके नाम पर ही है, इसका नाम CUMIN होता है। तो CUMIN जो एल्डिहाइड है वही पाया जाता है इसके अंदर, और उसी के कारण उसके अंदर गंध आती है। जीरे के अंदर एक गंध आती है, सुगंध आती है, तो वो इसी के कारण आती है, ठीक है। क्यूमिनोल भी आ सकता है या फिर CUMIN, तो दोनों चीज़ें आप अच्छी प्रकार से याद रख लेना कि ये जो एल्केलॉइड है वो कौन सी क्रॉप के अंदर पाया जाता है, ठीक है। आगे इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। जीरा जो है वो राजस्थान के अंदर जालोर में, ठीक है, जय जय पर है, जैसे जालोर और जीरा, तो ये चीज़ आप याद रख लेना। सर्वाधिक प्रोडक्शन जो है वो यहीं पर होता है। और वैसे मसालों का जो प्रोडक्शन है वो इंडिया में राजस्थान के अंदर होता है, और राजस्थान के अंदर जो शुष्क एरिए हैं ज़्यादातर वहाँ पर इन मसालों का प्रोडक्शन किया जाता है, क्योंकि ज़्यादातर जो मसाले होते हैं उनके लिए शुष्क, बिल्कुल शुष्क नहीं, यानी कि अर्ध शुष्क कह सकते हैं, तो अर्ध शुष्क जलवायु की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो जालोर के अंदर जीरा जो है वो ज़्यादा होता है। इसी प्रकार जो मेथी वगैरह हैं या फिर धनिया है, सौंफ है, वो आगे आपके क्रॉप जैसे जैसे आएंगे उनके बारे में आपको अवगत कराएंगे। आगे इसमें जलवायु के बारे में दिया हुआ है, तो जैसे कि इसमें टेम्परेचर लिख रखा है और जलवायु दे रखी है, तो इसके बारे में आपको पढ़ना है किस इस स्टेज के अंदर कौन सी चीज़ ज़रूरी है। यानी क्वेश्चन कई बार सीधा पूछ लिया जाता है, जीरे की जलवायु के बारे में लिखिए, दो नंबर में आ गया, तो उसके अंदर आपको ये चीज़ लिखनी है। हो सके तो उसके अंदर आप टाइम पीरियड भी लिख सकते हो कि जैसे जीरा है वो रबी की क्रॉप है या खरीफ की क्रॉप है, कौन से सीज़न के अंदर इसको बोया जाता है, ठीक है। वो आप बुआई का जो टाइम पीरियड है उसको देखकर आसानी से लिख सकते हो, याद कर सकते हो। तो वो लिखोगे तो उसके अकॉर्डिंग आप टेम्परेचर भी लिख सकते हो। जैसे रबी की क्रॉप है तो बुआई के समय कम टेम्परेचर होगा, खरीफ की कोई क्रॉप है तो बुआई के समय ज़्यादा टेम्परेचर होगा। तो वो आप उसका मंथ अगर आपको याद है कि रबी की बुआई कब होती है, खरीफ की कब होती है, उसके अकॉर्डिंग आप लिख सकते हो अच्छे प्रकार से। आगे मृदा दे रखी है, तो मृदा नॉर्मल सभी के अंदर एक जैसी ही होती है, दोमट या बलुई दोमट होती है, ठीक है। अच्छे जल निकास वाली, कंकड़ पत्थर रहित होनी चाहिए, समतल होनी चाहिए, ठीक है, उपजाऊ होनी चाहिए, पोषक तत्व युक्त होनी चाहिए।
तो ये चीज़ें तो नॉर्मल होती ही हैं, ये आप बुक में पढ़ोगे आसानी से चीज़ें कवर हो जाएंगी। भूमि की तैयारी सभी में लगभग एक जैसी ही करते हैं अपने, ठीक है, सभी क्रॉप के अंदर एक जैसी ही चलती है। और दीमक वगैरह के कंट्रोल के लिए कौन सी दवाई काम में ली जाती है वो आपको थोड़ा याद होना चाहिए। क्विनोलफॉस का प्रयोग करते हैं। आगे इसके अंदर दे रखी है उन्नतशील किस्में। तो उन्नतशील किस्मों के अंदर ये आर जेड नाइनटीन है, R Z two zero nine है, R Z two two three है, ठीक है, ये किस्में दे रखी है, ये इनके नाम आपको याद रखना है। जीरा, गुजरात जीरा फोर, गुजरात जीरा टू है, तो गुजरात जीरा यानी कि जी सी, ठीक है, इस प्रकार से है जी और सी, गुजरात CUMIN, ठीक है, जी सी का है गुजरात CUMIN, तो गुजरात CUMIN टू है, गुजरात CUMIN फोर है, ठीक है। आगे इसमें बीज दर दे रखी है। बीज दर आपको अच्छी प्रकार से याद होनी चाहिए, चाहे कोई भी क्रॉप हो, जितनी भी Agronomic_crops हैं उनकी सभी की आपको बीज दर अच्छी प्रकार से याद होनी चाहिए, क्योंकि जो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स होती हैं केवल फ्रूट वाली, तो उनकी बीज दर नहीं होती है, क्योंकि उनका जो प्रोपेगेशन मेथड है वो कलम कटिंग वगैरह इस प्रकार से होता है, तो उसके जो बीज हैं वो एक प्रकार से कलम वगैरह हो सकती हैं, बड वगैरह हो सकती हैं। तो वैसे Agronomic_crops हैं या फिर वेजिटेबल्स हैं जो हॉर्टिकल्चर के अंदर आती है, तो उनके अंदर सीड को एक प्रकार से उसका वेट जो है वो बीज दर के अंदर काउंट किया जाता है। तो इसकी आपको बीज दर अच्छी प्रकार से याद रखनी है, जैसे सामने दिया हुआ है बारह से पंद्रह किलोग्राम पर हेक्टेयर है, ठीक है। और सीड ट्रीटमेंट आपको पता होना चाहिए, तो सीड ट्रीटमेंट लगभग सभी क्रॉप जितनी भी है उसके अंदर अपने एक जैसी ही रखते हैं। बुआई का समय एवं विधि, तो बुआई का समय एवं विधि या तो कोई क्रॉप रबी की होगी या खरीफ की होगी या जायद की होगी या दो मौसम की हो सकती है या उसको तीनों मौसम में उगा सकते हैं, जैसे मक्का है, धान है, ठीक है। अलग-अलग एरिया के अंदर धान को अलग-अलग मौसम में उगाया जाता है, यानी कहीं पर खरीफ में उगा सकते हैं, कहीं पर रबी में। तो इस प्रकार से आपको टाइम पीरियड उसका याद होना चाहिए। और ये चीज़ सिंपल सी है, प्लस वन में आपके आ चुका है ये लेसन में। जो रबी की फसलें हैं वो अक्टूबर नवंबर में बोई जाएंगी, ठीक है, अक्टूबर लास्ट और नवंबर के अंदर। और जो खरीफ की फसलें हैं उनको जून जुलाई के अंदर बोते हैं। जो स्टार्टिंग वाली क्रॉप होती है यानी अगेती होती है उनको जून के अंदर, और जो पछेती होती है उनको जुलाई के अंदर बोया जाता है।
और जायद वाली जो हैं उनको फरवरी मार्च के अंदर बोते हैं या जनवरी जनवरी लास्ट के अंदर भी बो सकते हैं। फरवरी के अंदर बोते हैं ज़्यादातर और अप्रैल के अंदर उनकी कटाई, अप्रैल मई के अंदर उनकी कटाई कर लेते हैं। तो किन्हीं क्षेत्रों के अंदर दो यानी कि एक वर्ष में दो फसलें ली जाती हैं, किन्हीं में तीन फसलें ले सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपको अच्छी प्रकार से याद होनी चाहिए कि इसका टाइम पीरियड क्या है। तो इसमें दे रखा है श्रेष्ठ जो समय है पंद्रह नवंबर से नवंबर अंत तक, यानी कि पंद्रह से तीस नवंबर के बीच में आप कभी भी इसकी बुआई कर सकते हो। छिटकुआ विधि से बुआई करनी है, यानी ब्रॉडकास्टिंग मेथड यूज़ करना है। इसके अंदर कतार से कतार जैसे दे रखा है, कतारों में बुआई करने के लिए क्यारियों में 25 से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर लोहे या लकड़ी के बने हुक से कतार बना देते हैं, यानी एक प्रकार से लाइनें बनानी है इस प्रकार से खेत के अंदर, और उन्हीं कतारों के अंदर बीज डाल देते हैं, ठीक है। ये जैसे ये दे रखा है, तो उन्हीं कतारों के अंदर अपने बीज डाल देते हैं। तो इसमें अपने को समझ में आ गया कि कतार से कतार की दूरी 25 से 30 सेंटीमीटर है और पौधे से पौधे की दूरी 5 से 10 सेंटीमीटर है। तो L इंटू पी कितना हो गया, 25 इंटू छः मान लो, 5 मान लो, ठीक है। तो ये अपने सेंटीमीटर दूरी है वो रखनी है जीरे के लिए। तो इस प्रकार से आपको चीज़ें याद रखनी है। आगे इसमें दे रखा है खाद व उर्वरक। तो खाद व उर्वरक के अंदर आपको चार ही चीज़ें नॉर्मल याद रखनी होती हैं। एफ वाई एम या फिर कोई कार्बनिक खाद, एफ वाई एम की जगह कोई और भी चीज़ हो सकती है, जैसे वर्मी कंपोस्ट है, कंपोस्ट है, हरी खाद है, ठीक है, या कोई और खाद हो सकती है। कार्बनिक खाद होनी चाहिए वो। तो कार्बनिक खाद की मात्रा पहले याद रखनी है आपको, फिर उसके बाद में तीन जो मुख्य पोषक तत्व अपने डालते हैं उनकी क्वांटिटी आपको याद होनी चाहिए, एन पी के। तो बस आपको इतना ही याद रखना होता है। और अगर जैसे मान लो किसी क्वेश्चन में आ जाता है कि जैसे जीरा ही मान लो कि जीरा की फसल में खाद व उर्वरक को समझाइए, दो नंबर में आ गया क्वेश्चन, तो आपको उसमें सीधा नहीं लिखना है कि जैसे एफ वाई एम लिख दिया आपने कि एफ वाई एम की आवश्यकता पड़ती है दस से पंद्रह टन पर हेक्टेयर लिख दिया हो गया, ठीक है। नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती है तीस किलोग्राम, फास्फोरस की आवश्यकता पड़ती है बीस किलोग्राम, और पोटास जो मसाले वाली फसलें हैं उनमें डालते ही नहीं है, याद रख लेना। पोटास मसाले वाली फसलों में नहीं डालते हैं, क्योंकि अगर पोटास डालेंगे तो वो इनकी जो सुगंध होती है, तो मसाले किस लिए प्रयोग करते हैं, यानी कोई भी व्यंजन है, कोई भी चीज़ बना रहे हैं, जैसे सब्जी बना रहे हैं, उसमें अच्छी सुगंध के लिए यानी स्मेल के लिए इसका प्रयोग किया जाता है।
तो जब सुगंध ही नहीं आएगी तो उन मसालों का कोई बेनिफिट नहीं होगा, इसलिए इनका प्रयोग करते हैं। तो इसी कारण यानी कि जो पोटास है वो इसकी जो स्मेल है उसको नेगेटिव कर देगा, यानी स्मेल आएगी नहीं। तो अपने पोटास का प्रयोग इन क्रॉप के अंदर नहीं करते, याद रख लेना। तो अब आप उसके अंदर अगर लिखते भी हो तो उसमें आप लिख सकते हो पोटास, पोटास की मात्रा जीरो, ठीक है, पोटास आपको जीरो लिखना है, जीरो के जी। तो ऐसा अगर आप लिखोगे, नीचे अंडरलाइन भी कर दोगे तो उसका इफेक्ट जो है वो अच्छा पड़ेगा, क्योंकि एग्जामिनर को कुछ एक्स्ट्रा चाहिए होता है ताकि उसको लगे कि हाँ ये कुछ एक्स्ट्रा इस चीज़ के बारे में नॉलेज रखता है। तो इसके अंदर पहले तो आपको क्वांटिटी याद होनी चाहिए, ठीक है, जैसे आप तीन चार जो मैंने क्वांटिटी बताई है वो आपको याद होनी चाहिए। एफ वाई एम लिख दिया, ठीक है, पहले आपको हेडिंग डाल के क्वांटिटी क्वांटिटी लिखनी है केवल। एन पी के लिख दिया, ठीक है, एन पी के के जो है वो जीरो किलोग्राम होगा, ठीक है, लिख दिया। फिर उनको देने का आपको तरीका पता होना चाहिए, देने का तरीका नीचे हेडिंग डाल देना कि किस विधि से इसका प्रयोग करोगे या प्रयोग विधि। तो एफ वाई एम का प्रयोग कैसे करोगे, सभी फसलों के लिए कॉमन रहेगा, यानी बुआई से जब अपने बुआई कर रहे हैं अपने को पता ही होता है कि इस टाइम पर बुआई करेंगे, तो ये तो है नहीं कि कभी भी बुआई कर सकते हैं, उसका एक टाइम पीरियड होता है, उसी टाइम पीरियड में बुआई करते हैं। जैसे मान लो इसमें दिया हुआ है दस से सॉरी पंद्रह नवंबर से तीस नवंबर के बीच में बुआई करते हैं, यानी कि ये एक रबी की फसल है। तो इसमें अपने मान लो अपने बुआई कर रहे हैं बीस नवंबर को, अपने को मान लो पहले पता है कि बीस नवंबर को आज जीरे की बुआई करनी है, तो उससे ठीक अपने एक महीने पहले, तो बीस नवंबर का एक महीना हो गया बीस अक्टूबर, बीस अक्टूबर से पहले पाँच सात दिन ऊपर नीचे हो सकते हैं, तो उसके अंदर एफ वाई एम का प्रयोग करना है। तो ये सभी फसलों के लिए कॉमन रहेगा, आप याद रख लेना, आगे वाली वीडियो में मैं इस चीज़ का डिस्कस नहीं करूँगा। तो एफ वाई एम किसी भी फसल में डालना हो अपने को उस फसल की बुआई से ठीक एक महीने पहले प्रयोग करना है, यानी कि तीस से पैंतीस दिन पूर्व, ताकि वो क्या होता है कि मिट्टी के अंदर अच्छी प्रकार से मिल जाए, उसको मिलाना है मिट्टी में, और उसका जो अपघटन है यानी डिकम्पोजिशन है वो शुरू हो जाए। जिससे क्या है कि पंद्रह से बीस दिन के अंदर यानी उसका डिकम्पोज अच्छी प्रकार से होना शुरू हो जाता है और उससे जो न्यूट्रिएंट मिलने हैं पौधे को वो आसानी से मिल जाते हैं। तो अगर मान लो बुआई से एक दो दिन पहले अगर उसका प्रयोग करेंगे तो उसके अंदर जैसे एनर्जी है वो भी रिलीज होगी, क्योंकि जो एफ वाई एम होती है उसमें एनर्जी ज़्यादा है यानी हीट है, तो उससे क्या है कि बीज को भी नुकसान हो सकता है, बीज अंकुरित नहीं होगा, जर्मिनेट नहीं होगा, तो उस वो प्रोडक्शन कैसे देगा फिर। तो इन चीज़ों का अपने को ध्यान रखना है। अपने इसमें दिया हुआ है, आप यहाँ पर पढ़ भी सकते हैं। सभी फसलों के अंदर कॉमन ये चीज़ कॉमन रहेगी, दे भी रखा है तीन से चार सप्ताह पूर्व। और खेत में अच्छे प्रकार से बिखेर कर मिला देना है। और नाइट्रोजन जो है याद रख लेना, नाइट्रोजन हमेशा या तो बुआई के समय ही दे दो या फिर थोड़ी बहुत मात्रा बाद में छिड़काव कर सकते हैं, परंतु जो फॉस्फोरस, ठीक है, ये चीज़ सभी में कॉमन रहेगी, फॉस्फोरस व पोटास, इसके अंदर पोटास तो देना ही नहीं है तो पोटास को छोड़ देना। फॉस्फोरस देना है तो फॉस्फोरस की जो पूरी मात्रा है जितनी भी देनी है, यानी बीस किलो है, तीस किलो, पचास किलो जो भी है, तो वो पूरी मात्रा कब देनी है, बुआई के साथ में ही देनी है। बुआई के साथ में, बीजों के साथ में उसको, उसको बोलते हैं ऊर कर देना, ठीक है। तो यानी कि ऊर कर का मतलब होता है सीड सोइंग टाइम, यानी जब बीजों की बुआई कर रहे हैं उसी टाइम पर भी फर्टिलाइज़र दिया जाता है। तो ये हो गए इसमें देने के तरीके। और इसके अंदर एक हार्मोन भी दे रखा है एन ए ए, ठीक है, N A naphthalene acetic acid है, ऑक्सिन हार्मोन है, तो वो भी प्रयोग किया जा सकता है। इसकी स्प्रे करनी है चालीस से साठ दिन बाद में बुआई के, ठीक है। तो ये फर्टिलाइज़र के बारे में, यानी इसमें से क्वेश्चन सीधा पूछ सकते हैं, कोई भी फसल के लिए आ सकता है ये क्वेश्चन, ज़रूरी नहीं है जीरा के लिए आए। तो मैं तरीका बता रहा हूँ आपको कि इस प्रकार से ये चीज़ आ सकती है। तो जैसे मान लो आ गया कि धनिया में खाद व उर्वरक के बारे में लिखिए, तो उसमें आपको पहले क्वांटिटी लिखनी है अच्छी प्रकार से कि ये ये फर्टिलाइज़र ये सॉरी न्यूट्रिएंट और या फिर जो ऑर्गेनिक मैटर है वो देंगे इतनी इतनी क्वांटिटी में, उसके आगे क्वांटिटी लिखना है आपको, यानी नाइट्रोजन है तीस किलोग्राम, पचास किलोग्राम जो भी है। फिर उसके बाद में प्रयोग विधि लिखनी है, तो एफ वाई एम कैसे देंगे, कितने दिन पहले प्रयोग करते हैं, खेत के अंदर बिखेरते हैं, ठीक है, पानी लगाते हैं, सड़ गल जाता है, फिर बुआई करते हैं, नाइट्रोजन कब देंगे, फास्फोरस कब देंगे, पोटास की कितनी मात्रा देंगे, अगर देंगे तो कितनी देंगे, ठीक है, इस प्रकार से आपको लिखना है। आगे इसमें सिंचाई है, तो सिंचाई के बारे में अच्छी प्रकार से यहाँ पर लिखा हुआ है, पढ़कर आप आसानी से इसको याद रख सकते हो, कोई इसमें समझने वाली बात नहीं है कब कब इसमें सिंचाई की जाती है।
अब जैसे कोई भी फसल है उसमें अगर आपके आ जाता है कि सिंचाई प्रबंधन को समझाइए, जैसे जीरा है, जीरा में सिंचाई प्रबंधन को समझाइए, तो उसमें आपको पूरी डिटेल से लिखना है, क्योंकि एग्जामिनर ये नहीं जानना चाहता आपसे कि उसमें आप कितनी सिंचाई कर रहे हो। एग्जामिनर जानना चाहता है कि आप कौन-कौन सी स्टेजेस पर सिंचाई करोगे ताकि उससे बेनिफिट मिल सके। अगर आप उसमें दो नंबर का क्वेश्चन है और उसमें आप लिख कर आ जाते हो कि इस फसल में चार सिंचाई की आवश्यकता होती है, बस हो गया, ऐसे नंबर नहीं मिलेंगे। तो आपको उसके अंदर अच्छी प्रकार से लिखना है कि चार जो स्टेजेज हैं वो कौन-कौन सी हैं। यानी कि जैसे गेहूं के अंदर अपने बात करते हैं, मेजर क्रॉप है आपकी गेहूं, वीट, तो उसके अंदर जैसे सी आर आई स्टेज होती है फर्स्ट, ठीक है, टिलरिंग स्टेज होती है। तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर ये सारी स्टेजेस दी हुई है, ठीक है। इसको आप अच्छी प्रकार से पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा। यानी कि बुआई के तुरंत बाद पहली सिंचाई करें, दूसरी सिंचाई बुआई के एक सप्ताह बाद करना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आगे से आगे यानी तीन या चार पाँच जितनी भी सिंचाई की आवश्यकता होती है वो आपको लिखनी है, ठीक है। तो ये अलग-अलग क्रॉप की आप क्रिटिकल स्टेज ऑफ इरिगेशन जो है वो याद रख लेना, और वो आपको यहाँ पर अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि सिंचाई का टॉपिक एक नंबर में सीधा आता है कि जीरा में सिंचाई के बारे में लिखो, तो आपको केवल सिंचाई के नाम लिख देने हैं कि इस स्टेज पर ये ये सिंचाई की जाती है। तो इस प्रकार से सिंचाई के बारे में लिखना है। आगे है इसमें इंटरक्रॉपिंग, छंटाई, निराई व गुड़ाई, यानी कि वीड वगैरह को किस प्रकार से रिमूव करना है। तो ये सिंपल सी चीज़ें हैं। कोई भी फसल हो उसके अंदर खरपतवार निकालना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि वो जो मेन अपनी क्रॉप होती है उसमें कंपटीशन कर सकता है न्यूट्रिएंट और जो ह्यूमिडिटी होती है, या फिर अपने जैसे बोलें कि वाटर, वाटर के लिए यानी मिट्टी के अंदर पानी पड़ा हुआ है और जो पोषक तत्व पड़े हुए हैं, न्यूट्रिएंट हैं, उनके लिए कंपटीशन कर सकता है। सूर्य के प्रकाश यानी लाइट के लिए भी कंपटीशन कर सकता है, क्योंकि पौधा ही वही होता है परंतु वो अपने लिए बेनिफिशियल नहीं है। तो इस चीज़ का अपने को ध्यान रखना होगा कि अगर क्रॉप में जैसे मान लो अपने सौ पौधे लगाए हैं और सौ पौधों के अंदर मान लो बीस पौधे खरपतवार के और उगाए हैं, यानी एक सौ बीस पौधे हो गए, तो उन बीस को भी न्यूट्रिएंट चाहिएगा।
उसको नमी चाहिएगी, उसको प्रकाश चाहिएगा, तो वो भी ऑब्जर्व करेंगे, तो वो अपने को लॉस हो जाता है। तो उस लॉस से बचाने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, तो सभी क्रॉप के अंदर ही कॉमन रहेगी ये चीज़ें। तो निराई गुड़ाई करेंगे, पहली जो निराई गुड़ाई है वो इस टाइम पर ही करेंगे, तीस से पैंतीस दिन बाद में, बुआई करने के बाद में, ठीक है। और फिर उसके बाद में जैसे यानी दोबारा अगर ऐसी कंडीशन आती है कि दोबारा उसमें वीड हो जाते हैं तो दूसरे महीने फिर निराई गुड़ाई करेंगे। तो इन चीज़ों का अपने को ध्यान रखना है। तो ये निराई गुड़ाई का तरीका है। अब आपको डिटेल से लिखना है इसके अंदर। तो ये तो हो गया यानी कि यांत्रिक विधि से, यानी हाथ से अगर निराई गुड़ाई कर रहे हैं तो। खरपतवार नियंत्रण की जो रासायनिक विधि है वो ये है कि कौन सा केमिकल प्रयोग करेंगे। तो जीरा के अंदर एक होने वाला खरपतवार जो है वो मुख्य है, वो जीरी होता है, देख लेना इसमें। आगे इसमें दिया हुआ है, अगला टॉपिक है ये, यहाँ पर ऊपर कंट्रोल दे रखा है, ठीक है, खरपतवारों के लिए कंट्रोल दे रखा है। आगे पादप संरक्षण है, प्लांट प्रोटेक्शन। प्लांट प्रोटेक्शन यानी कि कई बार क्वेश्चन सीधा पूछ लिया जाता है कि जी जीरा में पादप संरक्षण के बारे में समझाइए, तीन नंबर में आ गया, दो नंबर में आ गया। तो उसके अंदर आपको ये नहीं पूछा जाएगा कि कीटों के बारे में लिखिए या रोगों के बारे में लिखिए, उसके अंदर आपको खुद समझना पड़ेगा कि कीट के बारे में लिखना है या रोग के बारे में। तो उसमें आपको दोनों चीज़ें लिखनी हैं, कीटों के बारे में भी लिखना है, रोगों के बारे में भी लिखना है। कीट व रोगों के बारे में किस प्रकार से आप लिखना चाहो कि कीट जैसे इसमें फर्स्ट दे रखा है मोयला छाछा, ठीक है। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि रोग कौन सा है, कीट कौन सा है। तो जो मोयला होता है वो कीट होता है, ठीक है। तो उसके लिए आप क्या इंसेक्टिसाइड ही प्रयोग करोगे, ठीक है, इंसेक्टिसाइड ही प्रयोग करना है। तो उसके अंदर जैसे मोयला है, एक रस चूसक कीट होता है, रस चूसता है, तो उसके बारे में पहले एक दो लाइन विस्तार से लिखोगे कि यह रस चूसक कीट है, या जो भी मान लो पत्ती को काटता है, तने को काटता है, या फिर फल को नुकसान पहुंचाता है, जो भी वो सिम्टम देता है या पौधे को इफेक्ट करता है, उसके बारे में लिखना है। और फिर उसका नीचे हेडिंग डालनी है नियंत्रण, तो उसके अंदर ये चीज़ आपको लिखनी है कंट्रोल, ठीक है। इस प्रकार से कोई भी रोग या कीट लिख रहे हो इसी प्रकार से आपको लिखना है। जैसे सेकंड दे रखा है छाछा, तो उसके अंदर ये यानी कि पाउडर टाइप में बन जाता है, रोग है, तो उसका कंट्रोल कैसे करोगे, तो यहाँ पर कंट्रोल दे रखा है। तो ये सारे जो रोग कीट हैं वो पीछे आ चुके हैं, आपके पीछे वाली क्रॉप में अच्छे प्रकार से दिए हुए हैं। तो वहाँ पर आप देख सकते हो कि मोयला क्या होता है, छाछा क्या होता है, वहाँ पर बताया हुआ है, ब्लाइट है, उकटा है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आपको पहले तो ये समझाना है, यानी जो एग्जामिनर होता है वो ये चाहता है कि ये इस चीज़ के बारे में, यानी मोयला नाम दे दिया कि मोयला क्या है, तो वो जानना चाहता है कि आप इसके बारे में कितना जानते हो, उसके बारे में आपको पूरा डिटेल से लिखना होता है। ये नहीं है कि उसमें चार लाइन में लिखो तो चार लिख कर आ रहे हो आप, पाँच होती है, छः होती है तो छः लिखो, ठीक है। परंतु जो चीज़ें सही हैं तो ही लिखो, ये नहीं है कि आपने दस लाइनें भर रखी है, एक ही एक चीज़ लिख रहे हो उसमें, तो ये चीज़ गलत है। तो मोइला के बारे में लिखना है कि किस प्रकार का कीट है, प्लांट के कौन से पार्ट को इफ़ेक्ट करता है और इसका कंट्रोल कैसे करेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ हो गई, इसमें कीट व रोग आएंगे। पादप संरक्षण नाम आ गया तो उसमें कीट व रोग लिखने हैं आपको, ठीक है। और जो क्वेश्चन आता है तो वो सीधा आएगा, जैसे बड़ा क्वेश्चन भी आता है तो उसमें पार्ट जो लास्ट पार्ट दिया हुआ है या लास्ट से पहले वाला होता है उसके अंदर सीधा पादप संरक्षण नाम लिखा हुआ होता है, तो उसमें आपको कीट भी लिखने पड़ेंगे, जितने भी आपको याद हैं, तीन चार पाँच जो भी हैं, तो वो उनको अच्छी प्रकार से हेडिंग डाल करके लिखना है, ठीक है। और उनके कंट्रोल आपको लिखने हैं। आगे कटाई दे रखी है, तो कटाई का टाइम पीरियड नॉर्मली होता है, रबी की फसल है तो जब अपने रबी की फसल की बुआई अक्टूबर नवंबर में करते हैं, कटाई मार्च अप्रैल में करते हैं, ठीक है। तो वो अपने को पता ही है कि कितने दिन में फसल पक के तैयार हो जाती है, लगभग चार महीने में फसल पक के तैयार हो जाती है, चार या पाँच महीने में। आगे मढ़ाई दे रखी है, यानी कि कटाई करने के बाद में उसकी मढ़ाई की जाती है, ओसाई वगैरह की जाती है, यानी भूसे और दाने को अलग अलग किया जाता है। और फिर उसकी उपज आपको थोड़ा याद रखना है, उपज के अंदर जितनी उपज उसमें दे रखी है, बुक में सभी क्रॉप्स की अलग अलग उपज हैं वो दे रखी है, तो उसको आपको बस काउंट करना है, थोड़ा याद रखना है बस। ये टॉपिक हैं इतने, और इसके अंदर ज़्यादा कुछ नहीं है समझने वाला। इस प्रकार से सारी क्रॉप्स को आप अच्छे से पर डे वन क्रॉप के हिसाब से याद कर लेना। और इसके अंदर एक जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, दो चार कुछ इम्पोर्टेंट चीज़ है, एक तो इसका उत्पत्ति स्थान, ठीक है, जीरा का उत्पत्ति स्थान है भूमध्य सागरीय क्षेत्र, ठीक है, भूमध्य सागरीय क्षेत्र यानी मेडिटेरियन यानी मिस्र कह सकते हो आप, तो वो है उत्पत्ति स्थान, आप लिख सकते हो एक्स्ट्रा के अंदर इसमें। और इसके अंदर गुणसूत्र संख्या, हर एक क्रॉप की आपको गुणसूत्र संख्या थोड़ी बहुत पता होनी चाहिए क्योंकि कंपटीशन वगैरह के अंदर पूछी जाती है। तो गुणसूत्र संख्या इसकी टू एन बराबर फोर्टीन यानी चौदह होती है, ठीक है। और इसकी बीज दर हो ही गई, बाकी इसमें कुछ नहीं है ज़्यादा ज़रूरी। एक इसमें जो मैंने आपको एल्केलॉइड बताया है क्यूमिनोल या फिर CUMIN जो होता है वो पाया जाता है। तो ये कई बार पूछ लिया जाता है कि जीरे के अंदर सुगंध किसके कारण आती है, तो ये एल्केलॉइड है और इसी के कारण इसमें सुगंध आती है। तो इस प्रकार से आपको ये चीज़ें याद रखनी हैं। इसी प्रकार अगली जो क्रॉप्स हैं उनकी वीडियो मैं लेकर आऊँगा, तो आप इसमें से अच्छी प्रकार से जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनको नोट्स के थ्रू लिख सकते हैं या याद कर सकते हैं। इस प्रकार से क्वेश्चन इनमें से पूछे जाएंगे। ये जो तीन चीज़ें हैं वो नॉर्मली नहीं पूछी जाती हैं, ठीक है। कटाई, मटाई व उपज, ये ज़्यादा आप इन पर फोकस मत करना चाहिए। बाकी जो सारी चीज़ें हैं वो आपको अच्छी प्रकार से पढ़नी है, ठीक है।